Hi friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि पतंजलि का एलोवेरा जेल हम घर पर कैसे तैयार करें। तो इसके लिए मैं यहाँ पर स्टेम ले लेती हूँ, पाँच छः स्टेम काट के ले लूँगी। और एलोवेरा जेल का जो प्लांट है उसे उगाना बहुत ही आसान है, आप किसी भी गमले में आसानी से इसे उगा सकते हैं और एक पौधा लगाते ही आपके कई पौधे बनके तैयार हो जाते हैं। तो बड़ी आसानी से किसी भी तरह की कोई स्पेशल केयर की देने की ज़रूरत नहीं होती है। तो यहाँ पर मैंने पाँच छः स्टेम ले ली हैं और आप, आप देख सकते हैं कि इसमें एक लिक्विड, पीला लिक्विड पदार्थ निकलता है। तो इस ये थोड़ा सा जहरीला होता है, तो इसे जो है वो हमें आधे घंटे के लिए छोड़ देना है ऐसे ही, और जितना इसका लिक्विड पदार्थ निकलना होता है वो निकल जाता है। जितना ये पीला पदार्थ देख रहे हैं आप निकला हुआ है, तो ये जितना भी निकलना होता है वो आपका आधे घंटे में निकल जाता है। उसके बाद आप इसे अच्छी तरह से पानी से धो करके इसका ऊपर से पील कर लें छिलका, और उसका जो जेल है उसे निकाल सकते हैं। तो जेल कैसे आसानी से निकालना है इसकी वीडियो मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, तो उस वीडियो को आप, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दिया है, आप वहां जा कर के चेक कर सकते हैं। तो बड़ी आसानी से आप जेल निकाल सकते हैं। तो इस तरह से ये जो जेल है इसे हमने निकाल लिया है। और जेल निकालते टाइम एक चीज़ का ध्यान रखना होता है कि इसमें ग्रीन पार्ट बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो बस ये निकल चुका है। अब मैं इसे ग्राइंडेड जार में डाल दूंगी ताकि इसे ग्राइंड करके इसका एक लिक्विड जेल बना सकूं। तो अभी ये लिक्विड जेल बनके तैयार हो गया है। अब इसे मुझे कढ़ाई में कुक करना है। तो मैं पाँच मिनट तक ये जो प्रोसेस है पाँच मिनट तक इसे कुक करूंगी। तो पाँच मिनट के अंदर अंदर इसमें आप देख सकते हैं कि एक वाइट कलर का झाग जैसा पदार्थ निकलेगा, तो उसको हमें निकाल लेना है, सेपरेट कर लेना है। और ये हमें तब तक निकालते रहना है जब तक कि बिल्कुल हमारा जो ये जेल है वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। तो जितना झाग आता है उस सारे झाग को आप निकालते रहें। और ये प्रोसेस आपका पाँच मिनट का होगा। पाँच मिनट के अंदर अंदर जितना झाग आएगा उसको आप निकाल लें। उसके बाद अपने आप ये झाग जो है वो नहीं निकलेगा, क्योंकि जितना निकलेगा वो पाँच मिनट के अंदर अंदर निकल जाता है। तो अभी आप देख सकते हैं बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो चुका है।
अब इसमें मैं अगार अगार जो है वो ले लिया है। ये देख सकते हैं आप, इसमें मैंने वन टीस्पून अगार अगार लिया है और साथ में मैंने केसर के आठ दस धागे जो हैं वो आ, केसर के थ्रेड ले लिए हैं। और अब मैं इसे अच्छी तरह से आपस में मिक्स करूंगी। आप देख सकते हैं कि इसका कलर कितना सुनहरी गोल्डन पीले में आ चुका है, क्योंकि ये जो केसर है इसके घुलते ही इसका जो कलर है वो बहुत ही एकदम गोल्डन येलो में आ जाता है। और जो हमारा अगार अगार डाला है तो वो भी अच्छी तरह से घुल चुका है। बस अगार अगार का आपको ये ध्यान रखना है कि अगर वो पाउडर में है तो वन टीस्पून लेना है और अगर स्ट्राइप्स में है तो आप इसे तीन चार पीस ले सकते हैं। और बस एलोवेरा जेल बनके तैयार हो गया। ठंडा होकर के ये हमारा इस तरह से हो जाएगा। तो देखा फ्रेंड्स कितना आसान है इस जेल को बनाना। आप इसे घर पर बनाइए और अपने हेयर पर, अपने फेस पर इसको हंड्रेड परसेंट एकदम प्योर है तो इसका आप यूज़ कीजिए। आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को SCRIBE करना बिल्कुल ना भूलिए। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए और COMMENT या सजेशंस देना चाहते हो तो प्लीज़ मेरे COMMENT बॉक्स पर ज़रूर दें। Thanks for watching my video.